सो हे गाइस कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to my channel AG Anime Manga. Guys आज मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ बुक ऑफ़ एस्पर का एपिसोड नंबर 336 तो अब इसीलिए पहले ही वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब कुछ कर डालिए। और जिन लोगों ने भी अभी तक इसके पिछले एपिसोड को नहीं देखा है तो उस एपिसोड का लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप लोग जाकर के पहले उस वीडियो को देख लीजिए। लेकिन अगर ऑलरेडी देख लिया है तो शुरू करते हैं हमारा आज का ये वाला एपिसोड। तो अब इस एपिसोड की स्टार्टिंग में जुफेंग एल्डरली को एक मैप स्क्रॉल देते हुए उनसे कहता है, एल्डरली अब आप जल्दी से एक हज़ार तेज आदमियों को इकट्ठा कीजिए। अब इधर दूसरी ओर एल्डरली जुफेंग से उस मैप को लेते हैं और उसे खोल करके देखते हैं जिसके के अंदर कई सारे रेड कलर के एक्स के निशान लगे होते हैं। जुफेंग एल्डरली से आगे कहता है, लोगों से कहना मेरे दिए गए इस मैप के स्पॉट्सों पे वो लोग जाएँ और वहाँ जाकर के इन स्पॉट्सों पे तीन फीट तक गड्ढा खोदे। इसके अलावा हेल वैली के हमारी इस रिफाइनिंग के बारे में जल्दी से सभी को संदेश भेजो। इसके बाद ये सभी वेसल्स मेरे डर से चूर चूर हो जाएँगी। तो जुफेंग की ये सारी बातें सुनकर के एल्डरली भी सबको समझ आते हैं और उनसे कहते हैं कि ठीक है, अब मैं सबको समझ गया। इतना कहने के बाद फिर एल्डरली वहाँ से चले जाते हैं और जुफेंग के कहे मुताबिक उन लोगों को ले आते हैं और उन लोगों को सबको समझा देते हैं कि उन लोगों को क्या क्या करना है। तो इसी के साथ यहाँ पे हमारा सीन चेंज होता है। फिर अगले सीन में हमें एल्डरली के लाए गए लोगों को दिखाया जाता है जो कि उस मैप में दिए गए एक स्पॉट पे खुदाई कर रहे होते हैं। कुछ देर खुदाई करते हुए उन्हें अचानक से ज़मीन के अंदर उन्हें कोई चीज़ फील होती है, जिसके बाद फिर वो लोग एल्डरली और जूफेंग को आवाज़ लगाते हुए कहते हैं कि सर हमें मिल गया, वो यहाँ पे है। तो ये सुन एल्डरली जूफेंग से पूछते हैं कि स्टीवर्ट जू आखिर यहाँ पे क्या चीज़ है? तो एल्डरली के इतना कहते ही वहाँ उस ज़मीन के अंदर से एक आदमी की मूर्ति या बॉडी टाइप चीज़ निकलती है, जिसे देख एल्डरली जूफेंग से कहते हैं कि ये एक आदमी है, आखिर मैंने इसके बारे में क्यों नहीं सुना? तो जूफेंग कहता है कि हाँ ये एक आदमी है और ये हमारे क्लैन का एक स्काउट है और इसे यहाँ पे तकरीबन तीन चार सालों से दफनाया गया है। तो जूफेंग की ये बात सुनकर के एल्डरली का मुँह खुला का खुला रह जाते हैं और वो कहते हैं कि क्या? जूफेंग कहता है कि एल्डरली आप ब्रेथ आर्ट की क्रूएल्टी को अच्छी तरीके से समझते हैं और आप जैसे एक मार्शल फेनेटिक के लिए तो इस चीज का कोई मतलब नहीं बनता है। अगर लेकिन अगर ये बच्चे इस चीज में ट्रेनिंग लेते हैं तो खैर आप ये अच्छी तरीके से तो जानते ही हैं कि इसमें सफलता की संभावना बहुत ज्यादा कम होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसमें रिजेक्टेड होने वाले के साथ क्या होता है? तो एल्डरली कहते हैं क्या वो ऐसे हो जाते हैं? तो जूफेंग भी उस बॉडी के पास जाते हुए कहता है कि हाँ, वो लोग इसमें बदल जाते हैं, ये लोग सिर्फ और सिर्फ हमारे कारण ही इसमें बदल जाते हैं। तो जूफेंग ये सारी बात समझने के बाद एल्डरली काफी हैरान होते हुए कहते हैं कि क्या ये ऐसा है और क्या ये लोग अभी भी जिंदा हैं? जूफेंग कहता है कि रेथ आर्ट को विकसित करते हुए फेल होने पर एक इंसान बुरी सिचुएशन में मर जाता है, जबकि अगर सही सिचुएशन हुई तो सिर्फ उसकी मेरिडियंस ही डिस्ट्रॉय होंगी, जिसके बाद वो अपना सारा जीवन सिर्फ और सिर्फ एक वेजिटेबल की तरह ही जिएगा। अगर लेकिन डिमोनिक पाथ के कल्टीवेशन में एक स्किल है जिसका के नाम है मेरिट ब्रेथ्स, जो कि एक सोल कल्टीवेटिंग कल्टीवेशन मेथड है। अगर इनकी चेतावनियों के बिना नहीं वेसल को ड्राई हस्क में बदलकर सिर्फ सोल को ही ट्रेन किया जा सकता है और फिर समय गुजरने के साथ बॉडी के साथ साथ सोल ऑरा भी इस नेचर में ही मिक्स हो जाता है, बिल्कुल सेम इस ह्यूमन पिलर की तरह ही। लेकिन आप इसे केवल एक मिट्टी का आदमी ना समझें, क्योंकि वास्तव में इसकी सोल एक प्रोफाउंड हेवन एक्सपर्ट से भी कहीं गुना ज्यादा पावरफुल है और इसकी सबलाइन फील के साथ इसने अपने आप को नेचर में इतना ज्यादा बदल लिया है कि अब एक रेडिएंट स्टेज एक्सपर्ट भी इसको नहीं समझ सकता है। मेरे पास कुछ ऐसे बच्चे थे जो कि रैथ आर्ट को ट्रेन करने में असफल रहे और इस मेरिट ब्रेथ को ट्रेन करके ह्यूमन पिलर में बदल गए, जिसके बाद मैंने मिस ली और उनके टीम मेंबर से कह करके इन सातों हाउसेस के दरवाजों के आसपास दफन करवा दिया और ये लोग अपनी सोल के माध्यम से 1000 मीटर के दायरे में जानकारी भेजते हैं और इस तरह ये 100 मील दूर हमारे स्काउट से संबंधित हैं, जहाँ पे कि इन्हें किसी अनदर मेथड के द्वारा डिक्रिप्टेड किया जाता है और वापस से सेफली मेरे पास लाया जाता है। और रीजन स्टेट के द्वारा हमारे अलाइज के ऊपर अटैक होने के बारे में हमें और किसने बताया था, वो यही थे। इन्हीं लोगों की वजह से हमें सबके बारे में पता चला था। वो वैली लॉर्ड अपने सभी हाई अलर्ट्स को अपने साथ रीजन स्टेट ले गया और हम लोगों के ऊपर अटैक करने के लिए अपने इस हाउस को वो खाली छोड़ गया। ऑल थ्रू अगर ल्यू क्लैन को अपनी इंटेलिजेंस नेटवर्क को स्थापित करने में देरी हो गई तो इससे फिलहाल अभी कुछ फर्क नहीं पड़ता है, मगर लेकिन जब ये हो जाएगा तो हम लोग बिना किसी डाउट के टियान्यू में सबसे बेस्ट बन जाएंगे। इतना कहकर के जूफेंग वहां पे जोर जोरों से हंसने लगता है, जबकि दूसरी ओर एल्डरली जूफेंग की ये सारी प्लानिंग को सुनने के बाद अपने मन में कह रहे होते हैं कि क्या सच में इस दुनिया में एक इस तरीके की मैजिकल आर्ट मौजूद है और स्टीवर्ट जू ने इस तरीके की आर्ट का यूज खुफिया जानकारियों को यूज करने के लिए किया है। इतना सोचने के बाद फिर एल्डरली काफी गहराई से उस बॉडी को घूरने लगते हैं और फिर वो जूफेंग से कहते हैं कि आखिर ऐसा कौन है जो कि एक इस तरीके की डीजनरेटेड कल्टीवेशन मेथड को बना सकता है और अगर किसी व्यक्ति का अंत एक इस तरीके की जमी हुई मूर्ति के रूप में होगा तो आखिर इससे एक मजबूत सोल होने का क्या फायदा। लगातार इस तरीके से दर्द में जीना ये तो एक मौत से भी बदतर जिंदगी है। तो एल्डरली की ये बात सुन जूफेंग कहता है कि एल्डरली, हाँ आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये चीज मौत से भी ज्यादा बदतर है और यहाँ तक कि इसके निर्माता यानी कि इसके बनाने वाले ने भी इसको ट्रेन नहीं किया। जब उस ओल्ड डीमन क्रिएटर ने इस आर्ट को बनाया तो उसने अपने डिसाइपल्स को अपनी सोल को डिवोवर करने और अपनी सोल को बूस्ट देने के लिए इस चीज की ट्रेनिंग करवाई, क्योंकि सोल इजीली नेचर को फील करके उसमें अपने आप को असेमिलेट कर लेती है। और फिर एक ही साल में वो गीजर प्रोफाउंड हेवन स्टेज से रेडिएंट स्टेज पर पहुंच गया और अगले तीन साल बाद वो इथेरियल स्टेज पर पहुंच गया। तो ये सुन एल्डरली काफी ज्यादा हैरान हो गए होते हैं। वो जूफेंग से पूछते हैं कि क्या ये सारा प्रोसेस इतना ज्यादा स्मूथली हो गया? तो जूफेंग एल्डरली से कहता है कि एल्डरली, मैं आपको यहीं पे रोक देता हूँ, कल्टीवेशन में शॉर्टकट जैसी कोई चीज नहीं होती। इससे उसकी स्पीड तो बढ़ गई थी मगर लेकिन इस चीज से उसके डिसाइपल्स भी पीड़ा और निराशा से भर गए थे और क्योंकि क्रोध और निराशा उनके अंदर इतनी ज्यादा बढ़ गई थी कि उसकी आत्मा इस तनाव के कारण पूरी तरीके से बिखर गई थी। और अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो ल्यू क्लैन में हजारों ह्यूमन पिलर्स के साथ मैंने उन्हें कब का अपने लिए यूज कर लिया होता। तब जूफेंग की ये बात सुन एल्डरली भी अपने मन में कहते हैं कि ओह, मुझे तो अब तक पता चल जाना चाहिए था कि स्टीवर्ड जू अपने लिए कोई भी मौका चूकने वालों में से नहीं है। उसे पता था कि इस मेथड में कुछ इश्यूज, इसलिए उसने इस मेथड से अपनी कल्टीवेशन को बढ़ाने के बारे में कभी नहीं सोचा। तो अब इधर एल्डर ली के इतना सोचते ही यहाँ पे हमारा ये वाला सीन खत्म होता है और अगला सीन हमें इंपीरियल पैलेस का दिखाया जाता है, जहाँ पे कि एम्परर जोर जोरों से हंस रहा होता है। उसे जूफेंग की सारी रिपोर्ट मिल चुकी होती है जो कि अब तक जूफेंग ने हेल वैली में किया है। तो उस सारी रिपोर्ट को पढ़ने के बाद एम्परर हंसते हुए कहता है आखिरकार फाइनली इतनी सालों तक मुझे अब पता चल रहा है कि मैंने उससे बिना कुछ लिए उसकी इतनी ज्यादा मदद नहीं की और अब आखिरकार फाइनली वो अपने आप को शो करा रहा है और अपने आधे अधूरे मेजर्स के साथ नहीं बल्कि वो हेल वैली को ना सिर्फ मैप से हटा रहा है, वो यहाँ तक कि हेल वैली के एंसेस्टर्स की ग्रेव तक को भी नहीं बख्श रहा है। तो अब इधर एक और जब एम्परर इस सारी रिपोर्ट को पढ़ने के बाद जोर से हंस रहा होता है, जबकि दूसरी ओर मार्शल डू के एम्परर से कहते हैं कि योर मैजेस्ट्री, उसके द्वारा ये अपमान कुछ ज्यादा ही अधिक हो रहा है, यहाँ तक कि उसकी इस बात से मुझे भी यहाँ पे असहमत होना पड़ रहा है। कभी कभी तो उस बच्चे के बारे में मुझे ऐसा फील होता है कि वो एक रियल मैन है, जबकि बाकी समय मुझे इस बात का रिग्रेट होता रहता है। तो मार्शल डुओ की ये बात सुनने के बाद एम्परर उनसे कहते हैं कि ये सब कुछ ठीक है, मैं बस इतना चाहता था कि वो खुद अपना मूव चले और मेरी केयर के लिए वो कुछ और भी कर सकता है, क्योंकि उसकी हरकतें जितनी ज्यादा विरोधी होंगी मेरे लिए उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। उसका यूं इस तरीके से हाउसेस के अगेंस्ट जाने से मुझे बहुत ज़्यादा सहायता मिलेगी। उसके पास मेरे वफादार अधिकारियों को इनाम देने का, हाना करने का कोई रास्ता नहीं है। इतना कहने के साथ ही फिर एम्परर और अधिक हंसते हुए कहते हैं, आप ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट अपराध करने वाले व्यक्ति की सराहना कैसे कर सकते हैं? तो एम्परर की ये बात सुन करके मार्शल लुओ भी अपना सिर नीचे झुका करके कुछ देर के लिए शांत खड़े हो जाते हैं और फिर वो एम्परर से पूछते हैं कि योर मैजेस्टी अब आप ही बताएं कि अब मैं इस बात के ऊपर एक्शन कब लूंगा। तो एम्परर कहता है कि जल्दी मत करो, उन्हें और थोड़ी देर यूं ही घूमने दो। हालांकि लोगों को मुझे अपना रुख दिखाने की जरूरत है, तो फिलहाल मेरे ऑर्डर्स को ड्राफ्ट करें। इतना कहने के बाद एम्परर अपने ऑर्डर्स को लिखवाने के लिए अपने एक मंत्री को बुलाता है और फिर उस आदमी के आने के बाद एम्परर अपने ऑर्डर्स लिखवाते हुए कहता है, एट्थ नोबल हाउस विंडगेज सिटी का ल्यू क्लैन सबसे जघन्य अपराधों में से हत्या और अपमान करने का अपराधी है, इसलिए अब मेरे ऑर्डर से ल्यू क्लैन की इस बुराई को हम लोगों को जड़ से उखाड़ फेंकना है और उसका सिर मेरे पास लाना है और जो भी कोई इस काम को करेगा उसे एक नोबल हाउस का खिताब मिलेगा। तो एम्परर के इतना कहने के बाद वो आदमी एम्परर की बात मान करके इस ऑर्डर्स को पूरे टियानी में फैलाने के लिए चला जाता है। दूसरी ओर ये सब देख मार्शल do को अपने मन में कहते हैं कि अगर जू फेंग का सिर पाना इतना ज्यादा आसान होता तो आखिर यहाँ पे ये सब इतना ज्यादा कठिन क्यों होता, क्योंकि अगर ऐसा सच में होता तो उसे बहुत पहले ही मार दिया गया नहीं होता। हालांकि इस आदेश के अभी भी अपने कुछ लाभ हैं। अब डुगू आर्मी के पास उसे शुद्ध करने का अपना एक रीजन है, जबकि ल्यू क्लैन और रीजन स्टेट यूं इस तरीके से बाहर निकल रहे होंगे। डुगू आर्मी पूर्व को नष्ट करने के लिए झपटा मारेगी केवल और केवल उन सबको नष्ट करने के लिए। तो अब इधर मार्शल लुओ को इतना सोचते ही यहाँ पे हमारा सीन चेंज होता है और अगला सीन हमें सेकंड प्रिंस के मेंशन का दिखाया जाता है, जहाँ पे कि सेकंड प्रिंस यूमिंग से कहता है कि सर यूमिंग अभी अभी कुछ ना कुछ बहुत बड़ा हुआ है। तो मिंग ये सुन कहता है कि सेकंड प्रिंस पहले तो आप थोड़ा शांत हो जाएं, क्योंकि अगर आप शांत होंगे तो जरूर ही आपको हर चीज का सॉल्यूशन मिल जाएगा। ये सुन सेकंड प्रिंस कहता है कि सर यूमिंग आप सचमुच एक अलग ही क्लॉथ से बने हैं, इसलिए तो मैं आपको इतना ज्यादा कम्प्लीटली एडमायर करता हूँ। मैं हमेशा किनारे पे रहा हूँ और शांत नहीं हो सकता, लेकिन मुझे अभी भी सर आपकी भविष्य में बहुत ज्यादा जरूरत है। तो मिंग कहता है कि ठीक है सेकंड प्रिंस आप काफी ज्यादा काइंड हैं, your majesty अब आप बताएं कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी की वजह से आप इतने ज्यादा घबरा गए हैं। सेकंड प्रिंस कहता है कि ओह ये कुछ भी नहीं है, ये बात बस इतनी सी है कि मेरे जासूसों ने मुझे बताया है कि हेल वैली को जूफेंग द्वारा पूरी तरीके से मिटा दिया गया है। ओ भाई सेकंड प्रिंस के ये बात सुन करके भाई जो भी कुछ पी रहा होता है चाय या पानी, वो इस बात को सुनकर के हैरानी के मारे उस चीज को अपने मुंह से उगल देता है और कहता है कि क्या आखिर तुम ये क्या कह रहे हो। तो गाइस मिंग के इतना कहते ही हमारा ये वाला एपिसोड यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो आप लोगों को बस इतना करना है कि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और comment करके बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। ज़्यादा अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक शेयर भी कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।